बाकी one lakh twenty seven twenty eight thousand के आसपास जो भी बना हुआ है। फिर बैंक nifty में एक सिक्सटी एट थाउजेंड है, वो जो भी है, थर्टी थाउजेंड है, थर्टी थाउजेंड है। पैसा हर सेगमेंट में बनता है। आपका एक और बार स्वागत है अपने चैनल पे। आशा करता हूँ आप लोग काफ़ी चीज़ें सीख रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि क्या कैश सेगमेंट से भी पैसा बनाया जा सकता है। लाइव एग्जांपल दूंगा because मेरा मानना है, जैसे काफ़ी सारे बड़े लोग कहते हैं कि यार अनटिल अनलेस आप खुद नहीं करते उसको प्रीच मत करो, तो मैं जो करता हूँ उसी को प्रीच करता हूँ और स्क्रीन पे जाके मैं आपको समझाऊंगा। लास्ट जो हमने 500 के स्पेशल वीडियो किया था वहाँ पर हमने कुछ टारगेट रखा था, अनफॉर्चुनेटली वो पूरा नहीं हुआ है, इसलिए मैं इंडेक्स का कोई वीडियो तब तक नहीं बनाऊंगा जब तक हमारा वो टारगेट पूरा नहीं हो जाता। मैं लिंक में उसका डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, लेकिन आज मैं आपको कैश रिलेटेड बताऊंगा। और जो लोग बोलते रहते हैं एक स्ट्रैटेजी बताओ स्ट्रैटेजी बताओ, सिंपल सी कुछ स्ट्रैटेजी रिलेटेड बात करूंगा, अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं, अब स्क्रीन पे चलते हैं। सो, आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, समय हो रहा है अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ एक बज के बीस मिनट तेईस मिनट हो रहा है, वन ट्वेंटी थ्री हो रहा है when I am recording this thing. And as usual मेरे को मैं स्क्रीनशॉट व्रीनशॉट पे ज़्यादा भरोसा नहीं करता हूँ because मेरा मानना है स्क्रीनशॉट कैन बी कुछ भी करा जा सकता है, तो मैं लाइव मार्केट के हिसाब से आप लोग प्राइसिंग देख लेना, उस हिसाब से ही चलता है। अभी आप देख सकते हो मैंने एक ट्रेड लिया हुआ है जो कि करीब करीब सत्रह सौ रुपये के नुकसान पे है, बाकी one lakh twenty seven twenty eight thousand के आसपास जो भी बना हुआ है वो मुद्दा नहीं है। हम बात करेंगे कि आज मैंने कुछ ट्रेड्स लिए थे, जैसे कि आप देख सकते हो ऑरो फार्मा का ट्रेड लिया हुआ था जिसमें कि एक ट्रेड में seven hundred and eighty five rupees का नुकसान है, दूसरे में six thousand three hundred and forty four का फ़ायदा है। फिर बैंक nifty में एक सिक्सटी एट थाउजेंड है, वो जो भी है, थर्टी थाउजेंड है, थर्टी थाउजेंड है। एंड उसके बाद हम आएंगे, ये वाला अभी ओपन है, थर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के पुट को सेल किया गया है, ज़्यादा नहीं किया है, आगे देखता हूँ बेस्ड ऑन प्राइस एक्शन मैं करूँगा उस चीज़ को। एम एफ एस एल आप देख सकते हो, एम एफ एस एल पे सिर्फ थ्री थाउजेंड समथिंग। और टाटा स्टील, अगर आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल फॉलो किया है ओरिजिनल वाला, हम कोई पेड टिप्स एंड सर्विसेज नहीं देते, ना ही हम कोई क्रिप्टो बेचते हैं। ये स्क्रीन पर जो दिख रहा है ये है ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल। और यहाँ पर आप जैसे देख सकते हो हमने ऑलरेडी बात करी थी कि मेटल्स में मेरे को कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में वीकनेस दिख रही है, ऑल्दो उतना वीक नहीं हुआ, लेकिन हमारे बोलने के कुछ देर बाद थोड़ा अदर प्राइस एक्शन हुआ जिसके बेसिस पर ट्रेड लिया। अब सीधे चलते हैं कि भैया ये ट्रेड क्या लिया, क्यों लिया, कैसे लिया, कब, कैसे, क्या, अब वो समझते हैं। तो आ, सुविधा के लिए हम चार्ट्स यूज़ करेंगे काइट के, बिकॉज इससे काफ़ी सारे लोग वेल वो वेल वर्स्ड है। लास्ट टाइम मैंने ट्रेडिंग व्यू किया था, कुछ लोगों ने कहा भैया आप ज़ेरोधा के उस पर बता दो, बिकॉज बहुत सारे लोग वो यूज़ करते हैं। तो बस इसी के लिए डिस्क्लेमर, मैं किसी ब्रोकर को अभी प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, प्रमोट करूँगा तो मैं बता दूंगा। एनीवेज, अब यहाँ पर हम देखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ है, आज जो मैं चीज़ आपको बताने वाला हूँ वो आप में से कुछ लोगों के दिमाग के चक्षु भी खोल देंगे और कुछ लोगों को शॉक भी कर देंगे। सबसे पहली चीज़ आपको क्या समझनी है, सबसे पहली चीज़ जो आपको समझनी है वो ये है कि भाई साहब ज़रूरी नहीं है कि केवल ऑप्शन सेलिंग से ही पैसा बन सकता है, ज़रूरी नहीं है सिर्फ स्ट्रैगल स्ट्रैंगल स्ट्रैडल करके ही आप पैसा बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है जब तक एडजस्टमेंट नहीं करोगे पैसा नहीं बना सकते हो। पैसा हर सेगमेंट में बनता है, चाहे कैश हो, चाहे फ्यूचर्स हो, चाहे ऑप्शंस हो, आप हर इस पे पैसा बना सकते हो। अब सिंपल सी बात है, आपके पास एक सिस्टम होना चाहिए। और आज एक मैं बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ उन लोगों के लिए भी बताऊंगा जो लोग बोलते रहते हैं ना कि यार भैया हमसे ट्रेड चले जाता है, मतलब ट्रेड लेते हैं लेकिन हम कैरी नहीं कर पाते, उसके लिए बहुत ही प्यारा एक सोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ और कुछ साइकोलॉजिकल हैक भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहली चीज़ देखिए, एक बार आपका अनुभव हो गया तो आप इस सेटअप को आराम से यूज़ कर सकते हैं। सेटअप में कुछ भी नहीं है, आप शॉक्ड हो जाओगे। एक काइंड ऑफ स्कैल्प तो नहीं बोलूँगा बिकॉज मेरा टेक्निकली स्कैल्प पंद्रह बीस तीस सेकंड का ही रहता है या ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट। ये थोड़ा सा इंट्राडे लेकिन पाँच दस पंद्रह मिनट का ट्रेड है ओपनिंग आवर्स में। पहले एक लॉजिक समझिए, ओपनिंग आवर्स में आपने देखा होगा अचानक से स्टॉक में गैप अप या गैप डाउन होता है। क्यों? पहली बात न्यूज़ फ्लो होता है, दूसरी बात क्या होता है, जितने ब्रोकर्स होते हैं B T S T buy today sell tomorrow वाले, प्लस जो बड़े एच एन आईज होते हैं वो एक्शन करते हैं। जाहिर सी बात है ये लोग जब एक्शन करते हैं तो यहाँ पर होता है बहुत सारा वॉल्यूम, इसलिए आप देखोगे यूजुअली कुछ स्टॉक्स में ये बहुत तगड़ा एक्शन होता है। आपको क्या करना है, साढ़े नौ बजते किसी तरह आपको निकालने हैं टॉप टेन गेनर्स, टॉप टेन लूजर्स। याद रखिए ये आप इसको एनएसई की वेबसाइट पे भी देख सकते हो, आपके पास कोई फ्री डेटा सर्वर है उससे भी कर सकते हो, इसके लिए किसी को पे करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आपने वो चीज़ कर ली। पहला कैंडल जैसे ही बनता है आपको क्या खोजना है, आपको ये नहीं खोजना open is equal to low, आपको ये नहीं खोजना open is equal to high, आपको सिंपल सा वीवैप पहले से लगा के रखो। ये जिन लोगों को नहीं पता, ये वीवैप है, डिफॉल्ट सेटिंग है, आपको ज़ेरोधा पे मिल जाएगा, अपस्टॉक्स पे मिल जाएगा, हर जगह पे मिल जाएगा। आप वो वाली चीज़ लगाते हो, पहले कैंडल फाइव मिनट कैंडल के क्लोज का वेट करते हो। अगर ये बुलिश कैंडल होता है, अब ध्यान से सुनना ही, क्योंकि यहीं पर डिसिप्लिन का सबसे बड़ा औहदा आ जाता है। अगर ये पॉजिटिव क्लोज होता है, जैसे कि हमारा ये कैंडल था जिसका ओपनिंग आप लेफ्ट साइड में ऊपर देख सकते हैं seven hundred and seventy three point nine five पे ओपन हुआ है, ओ जो लिखा हुआ है, और इसका क्लोज हुआ है seven ninety point six, that is a very positive close. तब आप यहां पर, और मैं ये भी बताऊंगा कि भाई ये सिलेक्शन कैसे करना है वो भी मैं बताऊंगा। तो यहां पर एक चीज दिख रही थी कि एमएफएसएल ने एक बहुत ही तगड़ा ब्रेकआउट दिया है। वॉल्यूम्स देखिए, ये जो कैंडल्स आप पूछते रहते हो ना भैया ये कौन सा कैंडल है, तो इसको हम बोलते हैं वॉल्यूम कैंडल्स। क्या बोलते हैं? Volume candles. यहां पर आके आप वॉल्यूम कैंडल्स ले सकते हो। कुछ लोग बोलेंगे भैया आप वॉल्यूम कैंडल्स क्यों लेते हो, जो लोग तीन साल से जुड़े हैं उनको तो पता ही है। मोर ओवर वीवैप के बारे में इंडियन कंटेक्स्ट में शायद we were the first one to discuss about VWAP तीन साल पहले। उसके बाद काफ़ी सारे लोगों ने वीडियोस बनाने शुरू कर दिए, बट इसी चक्कर में शायद कुछ लोग डॉक्टर वीवैप भी कहते थे। बट मुद्दा आपको यहाँ पर यह चीज़ समझनी है कि यहाँ पर आपको ये चीज़ समझनी है कि हमको ये भी देखना है कि प्रीवियस डे से ज़्यादा वॉल्यूम्स होने चाहिए। और जब मैं वॉल्यूम कैंडल्स का इस्तेमाल करता हूँ तो मुझे बार बार नीचे वॉल्यूम पैनल देखने की जरूरत नहीं पड़ती। इन शॉर्ट मैं आलसी हूँ, मुझे चाहिए कि चार्ट्स जितने जल्दी मेरे को चीज़ें बता दे मैं उतने जल्दी अपना ट्रेड लूँ। दिल से तो स्कैल्पर भी हूँ तो थोड़ा बहुत देखना पड़ता है। तो यहाँ पर जैसे ही मुझे यहाँ पर एक अच्छी खासी ओपनिंग दिखी तो मेरे को पता चल गया था कि भैया for the next at least ten to fifteen minutes मुझे एक लॉन्ग कैंडल मिल जाएगा। एंट्री अगर मैं क्लोज के बेसिस पे करता हूँ सेवन नाइन्टी पॉइंट सिक्स के बेसिस पे, तो भी आप देख सकते हो इसने मुझे करीब करीब दस से ग्यारह पॉइंट तो ऐसे ही दे दिए थे। अगर मैं यहाँ पर नोटिस करता हूँ कि बहुत देर से कंसोलिडेट कर रहा है तो आप एग्जिट भी कर सकते हो। तो मैंने कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड डेटा नहीं निकाला। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे हैं बस इतना ईजी है, रुको पहले स्टॉप लॉस तो समझ लो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पर एंटर होते हो, हमेशा आप कैंडल का आधा, अगर आप रिस्की प्लेयर हो तो उस कैंडल का लो, दैट्स इट, इससे ज़्यादा आपको स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। तो अगर सेवन नाइन्टी का क्लोज हो रहा है तो करीब करीब सेवन एटी फाइव, एटी सिक्स के आसपास आपका स्टॉप लॉस होगा। और वीवैप के साथ आप चाहिए तो ट्रेल भी कर सकते हो, बट बिकॉज मैंने आपको बताया पहले पंद्रह बीस मिनट रिस्की होता है और बहुत सारा फंड एक्शन होता है, तो आप यहाँ पे ट्रैप भी हो सकते हो, इसलिए आपको मॉनिटर करना पड़ेगा।
दूसरा ट्रेड जैसे कि आप देख सकते हो टाटा स्टील, टाटा स्टील मैंने सेकंड हाफ में लिया है, मैंने सेकंड हाफ तो नहीं बोलेंगे, बट, uh, जब मैंने टेलीग्राम पे दिया उसके बाद मैं मॉनिटर कर रहा था कब ये वीवैप को तोड़ेगा, और ये देखिए विक बनाया, विक बनाया, टाइम पास किया, फिर उधर से आया आया आया, और दिस इज वेयर ग्यारह बज के दस मिनट पे इसने यहाँ पर तोड़ने की कोशिश करी। मेरे को सिर्फ पंद्रह मिनट का एक्शन करना है, धड़ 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 गिरने लगा और अपना भाई साहब मुनाफा बन गया। By the way video like अभी तक नहीं किया तो कर दो, ट्वेंटी थाउजेंड लाइक्स का टारगेट करेंगे। अगर अगला आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन वाला वीडियो चाहिए, भाई साहब पचास हज़ार साठ हज़ार के वर्कशॉप में, एक एक लाख के वर्कशॉप में ये सारी चीज़ें नहीं मिलती जो यहाँ से बता रहे हैं। हाँ, कुछ सुना है कि कुछ लोग अपनी ही वीडियोज़ लेके अपने वर्कशॉप में तीस तीस हज़ार रुपये बेचते हैं, बट ठीक है, कोई इशू नहीं है, ओरिजिनल इज ऑलवेज ओरिजिनल। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देख लो, ये यहाँ पर टूटा और आपको अच्छा खासा मौका मिलेगा। अब आप में से कुछ लोग बोलोगे भैया इसमें हम एग्जिट कैसे करें, मतलब टारगेट कैसे लगाएं। ये टाइम बेस्ड टारगेट होगा, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के बेस में ही आपको एक्शन में पता लग जाएगा कि ये फॉल्स ब्रेकआउट या फॉल्स ब्रेकडाउन है। यहाँ पर भी आपको एंट्री के टाइम पे एक लॉन्ग पे एक पोजीशन मिलता यहाँ पर एंटर करते वक्त, क्योंकि लॉन्ग करने के बाद भी आप देखो ये का क्लोज है one zero five five point seven five, अगर आपका स्टॉप लॉस भी होता लेट्स से वन जीरो फाइव जीरो के आसपास, ये करीब करीब one zero seven one point six तक का विक विद इन फिफ्टीन मिनट्स लगाया है, ठीक है। आपको इधर भी मौका मिल रहा था, इधर भी मौका मिल रहा था, लेकिन मैंने क्यों नहीं लिया, बिकॉज मेरे उस समय पे ये रेडार पे नहीं आया था Tata steel, that's why I didn't took. Another one is M F S L, यहाँ पर भी मेरे को एक लॉन्ग मिला था बट पता नहीं मैं उसको होल्ड नहीं कर पाया। uh, तो अगेन आपको कुछ बताने की जरूरत नहीं, एम एफ एस एल था और कौन सा था, टाटा स्टील था, औरो फार्मा शायद था, हाँ औरो फार्मा। अच्छा कुछ लोग बोलोगे भैया ये औरो फार्मा में ये वाला क्यों हो गया, ये सेकंड टाइम ट्रेड था, पहली बात मैंने नॉर्मल मार्जिन पे ले लिया था एम आई एस के जगह पर, और दूसरी चीज़ है मुझे अचानक से मैसेज आया कि बहुत सारे टीवी एनालिस्ट इस चीज़ को बाय दे रहे हैं, मेरे फ्रेंड सर्कल से आया, तो भाई लग सच बोल रहा हूँ और कोई टेक्निकल नहीं है इसमें, बहुत सारे टीवी एनालिस्ट ने बाय दिया तो अपन तो भाई निकल गए। लेकिन मैं आपको ट्रेड दिखा देता हूँ जहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा भैया औरो फार्मा में अपन ने क्या किया था। तो औरो फार्मा में आप देख सकते हो, अच्छा आप लोग सोच रहे हो मैं इतना जल्दी क्यों बोल रहा हूँ, एक्चुअली क्या है कि <laughs> मेरे आसपास में बहुत कंस्ट्रक्शन का काम चलवाया है और मेरे इधर भी मैं ऑलमोस्ट दो से तीन महीने बहुत कंस्ट्रक्शन का काम चलने वाला है, इसलिए मेरे को जल्दी जल्दी करके रिकॉर्ड करना है बिकॉज आप लोगों के लिए वैल्यूएबल वीडियोस भी लाने हैं इसी चक्कर में। तो यहाँ पर आप चीज़ देखो कि आपको पहला कैंडल मिलता है, दूसरे कैंडल में आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, ठीक है, बिकॉज आपने अगर मिड पॉइंट पे भी रखा है, मिड पॉइंट पे भी रखा है तो यहाँ पर आपका एग्जिट हो जाता है, बिकॉज आपने मान लो एंटर किया है फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी वन पे, इसका मिड पॉइंट आ रहा है करीब करीब फाइव हंड्रेड फोर्टी पे, इसका लो गया five thirty six, five forty, five thirty nine पे आपका एग्जिट हो जाता है। आइडियली एक बिगिनर को इसको री एंटर नहीं करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर मुझे वापस एक और एंट्री मिली, दस से पंद्रह मिनट का ट्रेड था, लॉस भी रिकवर हो गया, वहां पे प्रॉफिट भी कर लिया, रिवेंज ट्रेड नहीं था, सेटअप का वेट करो। देखो रिवेंज ट्रेड तब होता है जब आप अननेसेसरी ट्रेड ले रहे हो, उसमें कि नहीं मैंने बोला है सेल मतलब सेल होना चाहिए। इनफैक्ट आप प्रीवियस डे का भी देखो, गैप अप हुआ, उसके बाद सीधे इसने वीवैप को तोड़ा, तो जो एक्शन सबसे पहले जल्दी हो जाता है उसको हमको कैच करना है। अब दूसरा मेन सवाल उठता है कि भाई साहब हमको अच्छा और इस तरह के और भी वीडियोस चाहिए तो लाइक्स तो है, प्लस कमेंट्स में ट्रेड लिख देना ताकि मेरे को पता लगे कितने लोग ट्रेडिंग वीडियो से इंटरेस्टेड है। ये वीडियो शायद अ, मतलब थोड़ा इसको फैंसी बनाने के लिए मैं हमारे एडिटर को दूंगा तो वो थोड़ा फैंसी बना के देंगे, तो शायद ये आते आते हो सकता है छः सात बज जाएं, लेकिन ये रिकॉर्ड अभी करते करते वन थर्टी टू हो रहा है। बट मुद्दे की मैं बात बताता हूँ कि भाई इसको सिलेक्ट करने का सिंपल सा है, पहली चीज़ है आपको टॉप गेनर्स टॉप लूजर्स देखना है। टॉप गेनर्स टॉप लूजर्स देखने के बाद आपको देखना है प्रीवियस डे से वॉल्यूम ज़्यादा है कि नहीं है। अगर प्रीवियस डे से वॉल्यूम ज़्यादा है तो आपको बहुत ही अच्छा पिक मिल गया, आप बिंदास उस चीज़ को लो। जाते जाते अब एक फाइनल चीज़ है, ये तो हो गया ट्रेडिंग रिलेटेड। अब मान लो आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो इन्वेस्टर रिलेटेड, बिकॉज मैं ना इस मंथ मैंने सोचा इन्वेस्टर रिलेटेड जून में ना बहुत वीडियोस मैं बनाने वाला हूँ, बिकॉज हमारे काफ़ी सारे भाई बंधु फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड नहीं करते, कैश में करते। एक बार वो भी कमेंट्स में कर देना कौन लोग कैश में करते हैं, मैं उन लोगों के लिए स्विंग ट्रेडिंग और पोजिशनल की बना दूंगा। तो मैंने सोचा उनके लिए काफ़ी वीडियोस बनाऊँ। और अगर आप लोग अभी भी पैनिक में हो तो आप लोग यूज़ कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में एक स्मॉल केस का भी लिंक दूंगा, आप लोग जाके वो चेकआउट कर सकते हो। सस्ता भी है, टिकाऊ भी है, उसमें एस आई पी मोड पर भी अगर आप निवेश करते हो तो आपको सारे मेन स्मॉल केसेस का एक्सपोजर मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप जाके चेकआउट करो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.